हेलो फ्रेंड, तो आज हम बनाएंगे घर पे फ्रूटी, जो बच्चों का काफ़ी फेवरेट होता है। जब मैं ये फ्रूटी बना करके तैयार करी थी ना फ्रेंड, बहुत टेस्टी बना था। मैं भी टेस्ट किया था, मतलब ज़्यादा तो नहीं बचा था क्योंकि मैं थोड़ा ही बनाई थी तो बच्चे पी गए थे, बट थोड़ा सा मैंने टेस्ट किया था, काफ़ी टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर उसके लिए हमें पक्का आम चाहिए फ्रेंड। तो मैं यहाँ पर एक पक्का आम ले ली हूँ और इसको हमें इस तरह से पल्प निकाल लेनी है। अभी मैं एक दो दिन पहले मैंगो आइसक्रीम के भी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करी थी फ्रेंड, अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। अभी एक दो दिन पहले ही मैंने शेयर किया था, वो भी काफ़ी टेस्टी बना था फ्रेंड। और मैं कैंडी मैंगो आइसक्रीम share करी थी और वो भी मैं बताई थी अगर आपके पास ये चीज़ नहीं है तो आप कैसे घर में बना सकते हैं बिना किसी सामान का। बिल्कुल इजी तरीका बताई थी फ्रेंड, घर के सामानों से बनाना मैं सिखाई थी। उसमें सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स लगे थे फ्रेंड और ज़्यादा कुछ नहीं लगे थे। और मैं यहाँ पर ग्लास में और बिना आइसक्रीम स्टिक, बिना आइसक्रीम मोल्ड के भी बनाना दिखाई थी, उसमें बना करके मैं दिखाई थी। तो आप नहीं देखे तो आप जाकर देख सकते हैं मेरे चैनल पर। तो यहाँ पर देखिए सारे पल्प मैं निकाल ली हूँ। और अब हमें क्या करना है, छोटा वाला जो चटनी वाला आता है ना मिक्सी का जार, उसमें हम पीस लेते हैं क्योंकि थोड़ा सा है तो उसी में पिसा जाएगा। और आपसे एक बार याद दिला देती हूँ फ्रेंड, क्योंकि आप लोग ना लाइक करना भूल जाते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया कीजिए, इससे काफ़ी मुझे खुशी मिलती है। और चैनल पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर दिया कीजिए और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर करिए। बट एक प्यारा सा कमेंट्स करके ज़रूर बताइए आपकी मेरी रेसिपी कैसी लगती है और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले फ्रेंड। यहाँ पर देखिए सारा मैं पीस ली हूँ, बिना पानी डाले मैं पीसी थी फ्रेंड, बहुत ही अच्छी तरह से पिसा गया है इसको। आप चाहें तो छान भी सकते हैं छन्नी से, बटी से, वो हमें छानने की जरूरत नहीं पड़ा है। यहाँ पर थोड़ा सा मिक्सी जार में जो लगा हुआ था उसमें हम धो करके पानी डालें और अलग से नहीं डालें। और आपको कितना मीठा रखना है उस हिसाब से चीनी डाल देते हैं। यहाँ पर करीब मैं तीन से चार बड़ा चम्मच चीनी डाली हूँ, आप अपने हिसाब से डालें, आपको कितना ज़्यादा बनाना है, कितना पतला आपको रखना है उस हिसाब से आपको चीनी डालना है। बहुत ही ईजी तरीका है फ्रेंड, इसे बच्चे भी बना लेंगे घर में, इस तरह से काफ़ी टेस्टी बनती है। अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा इसको हमें पकाना है। तो यहाँ पर मैं इंडक्शन पर चढ़ाती हूँ और कितना पकाना है वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए इसमें बॉयल आना शुरू हो गया फ्रेंड, तो इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस पाँच मिनट के लिए हम इसको पकाएंगे। उसके बाद और आगे मैं क्या करूँगी वो आपको मैं दिखाती हूँ। बहुत ईजी तरीका है फ्रेंड घर पे फ्रूटी बनाना, तो आप ज़रूर बनाइए। और घर का जो भी रेसिपी बना हुआ रहता है वो बाहर से तो अच्छा ही होता है फ्रेंड। तो यहाँ पर देखिए इसको मैं पाँच मिनट के लिए पका ली हूँ। अब मैं इसको क्या करूँगी, यहाँ पर मैं नीचे उतार करके इसको हमें ठंडा करना है। आप चाहें तो फ्रिज में भी रख सकते हैं जल्दी से अगर आपको चाहिए तो। मैं यहाँ पर इस तरह से थोड़ा सा ना इसको फेंट रही हूँ, मतलब स्मूथ हो जाएगा, बहुत बारीक चिकना हो जाएगा। और मैं थोड़े से ना पंखे का हवा के नीचे इसको ठंडा कर ली थी। तो यहाँ पर देखिए ठंडी हो गई। अब मैं इसको क्या करूँगी, यहाँ पर मैं डाल रही हूँ फ्रिज का पानी। तो बिल्कुल ठंडा चिल्ड पानी है फ्रेंड। तो यहाँ पर देखिए आप अपने हिसाब से कितना आपको पतला रखना है उस हिसाब से आप पतला या गाढ़ा रख सकते हैं। तो मैं थोड़ा नॉर्मल रखी थी, ना ज़्यादा पतला करी थी ना गाढ़ा। और यहाँ पर देखिए हमारा घर का homemade फ्रूटी बन करके तैयार हो गया फ्रेंड। बाहर का जो डब्बे वाली आती है ना वो काफ़ी पतला होता है, उसमें तो फ्लेवर भी नहीं पता चलता है, इतना बारीक होती है। उसमें ज़्यादातर चीनी और पानी होती है और आम का तो बहुत ही कम मात्रा होता है फ्रेंड। तो क्यों ना हम घर में बनाएं और बच्चों को खिलाएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें।